अध्यक्ष महोदाई, हमें अपनी आने वाली पीडियों को जवाब देना है कि जब फैसले लेने का समय था, तब जिन पर विश्व को दिशा देने का दैत्व था, वो क्या कर रहे थे? आज विश्व के सामने, रिग्रेसिव थिंकिंग और एक्स्ट्रीमिजम का खत्रा बढ़ता जा रहा है। इन परिश्वितियों में पूरे विश्व को साइन्स बेज रेश्नल और प्रोग्रेसिव थिंकिंग को विकास का आधार बनाना ही होगा। साइन्स बेज एप्रोच को मजबूत करने के लिए बारत एक्स्प्रियंस बेज लर्निंग को बढ़ावा दे रहा है। हमारे हाँ स्कूलों में हजारों अटल टिंकरिंग लेट्स खोली गई हैं। इंक्यूमेटर्स बने हैं और एक मजबूत स्टार्ट अप एको सिस्टेम विक्सिस हुआ है। अपनी आजादी के 75 वर्ष के उपलक्ष में जब हम आजादी का अमरित महोत्सों मना रहे हैं। भारत 75 ऐसे सेटलेट्स को अंत्रिक्ष में भेजने वाला है जो भारतिय विद्यार्थी स्कूल कॉलेजों में बना रहे हैं। अद्दक जी, दूसरी और रिग्रेसिव थिंकिंग के साथ जो देश आतंकवाद का पोलिटिकल टूल के रुपे इस्तमाल कर रहे हैं। उन्हें ये समझना होगा कि आतंकवाद उनके लिए भी उतना ही बड़ा खत्रा है। ये सुनिशित किया जाना बहुत जरूरी है कि अफगानिस्थान की धर्ती का इस्तवाल आतंकवाद फैलाने और आतंकवाद की हमलों के लिए नहों। इस बात के लिए भी हमें इस बात के लिए भी सतर्क रहना होगा। कि वहां की नाजुक स्थिंतियों का कोई देश अपने स्वार्थ के लिए एक टूल की तरह इस्तेमाल करने की कोशिश न करें। इस समय अफगानिस्थान की जनता को, वहां की महलाओं और बच्चों को, वहां की माइनोरिटीज को मदद की जरुरत है। और इसमें हमें अपना दाइत्व निभाना ही होगा। झाओकर सभिफ़ के टुरत निभाना ही और रमा इसमें चर्दों की एक